Hello friends, welcome my YouTube channel में आपसे का स्वागत है। फिर से मैं एक नए वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेटेड वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज जो वीडियो की आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही प्यारी सी जो अपडेट है वो आप सभी के साथ लेकर आ चुका हूं। यानी कि केवीएस की तरफ से आपको यहाँ पर फिर से जो नर्स की वैकेंसी है उसके बारे में चर्चा करेंगे। यानी कि आपको भर्ती आपकी यहाँ पर रिलीज हो चुकी है केवीएस की तरफ से, जिसके अंदर आपको यहाँ पर स्टाफ नर्स की पोस्ट या फिर नर्सिंग सिस्टर की पोस्ट है वो आपको यहाँ पर दी गई है। साथ में आपको टीचर की पोस्ट दी गई है। इसी के साथ साथ आपको अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज काफ़ी सारी जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर अवेलेबल कराई गई है। सभी पोस्टों के बारे में डिटेल में यहाँ पर चर्चा करूंगा आप सभी के साथ कि आपको किस प्रकार से वैकेंसीज को अप्लाई करना है और आप किस प्रकार से इस भर्ती को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, सभी के बारे में कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाऊंगा, कंप्लीटली जानकारी आप सभी को दूंगा। तो वीडियो के लास्ट तक आप यहाँ पर बने रहिएगा, देख लीजिएगा। सैनिक स्कूल की तरफ से वैकेंसी आपको यहाँ पर रिलीज कर दी गई है, जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर भी आपको यहाँ पर दिया गया है। रिक्रूटमेंट स्टाफ यानी कि रिक्रूटमेंट ऑफ स्टाफ के लिए आपको यहाँ पर जो वैकेंसी है रिलीज की गई है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बता दूं, जिन कैंडिडेटों को एप्लीकेशन भरने का जो लिंक है वो नहीं मिल रहा है, वो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स के अंदर जाकर देख लीजिएगा। वहाँ पर आपको अप्लाई, इस वैकेंसी का अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा। वहाँ से आप डायरेक्टली जाके क्या कर सकते हैं, इस भर्ती को आप वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देख लीजिएगा, number of the post, name of the post आपको दिया गया है, वैकेंसी दी गई है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपकी क्या रहेगी, एज लिमिट आपकी क्या रहेगी, सैलरी आपकी क्या रहेगी, सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। डिटेल वाइज कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन दूंगा। सबसे पहले आपको पीजीटी जो टीचर की वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर दी गई है। तो पीजीटी टीचर के लिए आपको यहाँ पर one year integrated post graduate MSc course of the regional college of the education, यानी कि सबसे पहले आपको जो एमएससी कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे जो फिजिक्स के अंदर एमएससी कर रखे हैं, साथ में बीएड होनी चाहिए और आपको 50% आपको मार्क होने चाहिए। ठीक है, ये आपकी क्या रहेगी, एसेंशियल क्वालिफिकेशन रहेगी पीजीटी टीचर की अप्लाई करने के लिए। पैंतालीस हज़ार पर मंथ के हिसाब से आपको यहाँ पर सैलरी है वो प्रोवाइड करवाई जाएगी। एज लिमिट की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो मिनिमम एज लिमिट आपकी 21 ईयर रहने वाली है, मैक्सिमम एज लिमिट आपकी 40 ईयर, यानी कि 21 से 40 ईयर तक के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर देख लीजिएगा, लेबोरेटरी असिस्टेंट की जो पोस्ट है वो भी आपको यहाँ पर अवेलेबल कराई गई है। या फिर अगर मैं बात करूँ ये फिजिक्स के अंदर ये पोस्ट आपकी रहने वाली है, तो इसमें ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, साथ में आपको फिजिक्स सब्जेक्ट के साथ आप इंटर इंटरग्रेटेड यानी कि इंटरमीडिएटेड आपके पास डिप्लोमा या डिग्री होना चाहिए। ठीक है, वो कैंडिडेट इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे। 18 से 35 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एज लिमिट आपकी 18 ईयर रहेगी, मैक्सिमम एज लिमिट आपकी 35 ईयर रहेगी, यानी कि 18 से 35 ईयर तक के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे। सैलरी आपकी पच्चीस हज़ार पर मंथ के हिसाब से मिलने वाली है। ठीक है, उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट हमारी जो बात करेंगे नर्सिंग असिस्टेंट, नर्सिंग सिस्टर या फिर स्टाफ नर्स की पोस्ट है उसके बारे में चर्चा करेंगे। डिग्री और डिप्लोमा इन the nursing, यानी कि नर्सिंग के अंदर अगर आपके पास डिग्री और डिप्लोमा है तो आप इस वैकेंसीज को क्या करेंगे, पोस्ट को एलिजिबल्स करेंगे। आपको बता देता हूं, जो कैंडिडेट जीएनएम कर रखे हैं वो कैंडिडेट भी क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। जिन कैंडिडेटों ने बीएससी नर्सिंग की है वो कैंडिडेट भी क्या करेंगे, इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे।
जिन कैंडिडेटों ने एमएससी नर्सिंग कर रखी है वो कैंडिडेट भी क्या करेंगे, इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। साथ में जिन कैंडिडेटों ने पोस्ट बीएससी की है वो कैंडिडेट भी क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि नर्सिंग के अंदर चाहे आपने डिग्री किया हो चाहे आपने डिप्लोमा किया हो, वो सभी कैंडिडेट इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे। GNM, BSc, post BSc, MSc सभी कैंडिडेट क्या रहेंगे, एलिजिबल्स रहेंगे इस पोस्ट के लिए, ठीक है। एज लिमिट की अगर मैं बात करूं तो नर्सिंग सिस्टर या फिर स्टाफ नर्स की जो पोस्ट है इसकी एज लिमिट आपको मिनिमम एज लिमिट 21 ईयर देखने को मिलेगी और जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो आपकी 50 ईयर, यानी कि 50 ईयर तक के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी इंटरेस्टिंग कैंडिडेट हैं जो इस एज लिमिट के आसपास हैं, 50 ईयर से कम के जो कैंडिडेट हैं वो इस पोस्ट को क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। इस वैकेंसीज को यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर देख लीजिएगा लास्ट डेट के बारे में अगर आपको मैं बात करके बताऊं तो इस वैकेंसीज की लास्ट डेट रहेगी 14 अक्टूबर, यानी कि 14 अक्टूबर तक आप क्या कर सकते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप 14 अक्टूबर के बाद में अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म को भरते हैं तो वो आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो आपको 15 अक्टूबर से पहले पहले या फिर 14 अक्टूबर से पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म को भर देना है। बाद में आपको अगर लास्ट डेट पर एप्लीकेशन फॉर्म भरोगे तो आपका कई बार क्या होता है, साइट इशू आ जाता है, तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भर पाता है। तो आपको 14 अक्टूबर से पहले पहले एप्लीकेशन फॉर्म को भरना होगा, ठीक है। उसके बाद में how to apply, यानी कि आप देख लीजिएगा किस प्रकार से आपको अप्लाई करना है। इस अप्लाई करने का ऑप्शन भी आपको दिया गया है। सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को आपको विजिट करना होगा। तो ऑफिशियल वेबसाइट देख लीजिएगा, W W dot Sainik school Amravati Nagar dot E D U dot in क्या है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको दी गई है। आपको कंप्लीटली इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे। सभी अपडेट आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपको देखने को मिलेंगी और ऑनलाइन आपका क्या रहने वाला है, जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपका रहेगा। तो डायरेक्ट वेबसाइट पर जाकर आपको क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म को आपको यहाँ पर भरना होगा। बात करें एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर देख लीजिएगा। सबसे पहले आपको मैं बता दूं, ऑनलाइन आपको जाना है साइट के ऊपर, वहाँ से आपको क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में वहाँ पर आपको बोल्ड लेटर के अंदर कंप्लीटली लिखना है, एनवलप के अंदर डालना है, नेम ऑफ the post के लिए आपको कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई करना है और स्पीड पोस्ट करना है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको स्पीड पोस्ट करना है, ऑनलाइन जाकर आपको फॉर्मेट डाउनलोड करना है, ठीक है। एप्लीकेशन फीस की अगर मैं बात करूं तो जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के लिए आपको तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फीस देनी होगी। एससी और जो एसटी कैटेगरी है उसके लिए आपको दो सौ रुपये एप्लीकेशन फीस देनी होगी। यानी कि आपको हाईएस्ट तीन सौ रुपये यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस है वो आपको प्रोवाइड करवानी है। सबसे इम्पोर्टेंट आपको मैं बता दूं यहाँ पर कि आपको यहाँ पर कोई भी रिफंड नहीं होगा, नॉन रिफंडेबल आपकी यहाँ पर जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन देख लीजिएगा। जैसे ही आप, मैं आपको क्या करूंगा, इसके साइट का ऑप्शन दे दूंगा, तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहाँ से डाउनलोड करोगे, तो जैसे ही सेम आपको ये ही पोर्शन दिखाई देगा कंप्लीटली। तो इस पोर्शन के ऊपर जाओगे तो आपको देख लीजिएगा click here download the application form, ये ऑप्शन दिखाई देगा आपको।
इसकी वेबसाइट के ऊपर, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। तो इसको जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे ना तो आपके पास इसका एप्लीकेशन फॉर्म का जो फॉर्मेट है वो आपका निकल कर आ जाएगा और उस फॉर्मेट को आपको फिलअप करना है और उस फॉर्मेट को आपको भरना है। जिन कैंडिडेटों को अगर इस वैकेंसी से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप बिल्कुल से कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर सकते हैं आप, या फिर आप Telegram और Whatshap group से जाकर जुड़ जाइएगा, वहां पर आपको कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन कंप्लीटली अपडेट मैं प्रोवाइड करवाऊंगा। अगर किसी को फिर भी कोई डाउट है बिल्कुल आप डाउट क्लियर कर लीजिएगा। सभी साथियों के कमेंट देखे जा रहे हैं, सभी साथियों के कमेंट रेगुलरली विजिट कर रहा हूँ, रेगुलरली आपको रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा हूँ। तो सभी साथी क्या करें, ज्वाइन हो जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। जो भी जिन कैंडिडेटों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी, अच्छी लगी, तो अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या करना है, शेयर करना है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करना है, जिससे आपके पास ऐसे ही अपडेटेड वीडियो टाइम से मिलते रहेंगे। ऑल ओवर इंडिया की नर्सिंग की अपडेट आपको मिलती रहेंगी। बाकी मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ नई वीडियो को आपको भरना है। जिन कैंडिडेटों को अगर इस वैकेंसी से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप बिल्कुल से कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर सकते हैं आप, या फिर आप Telegram और Whatshap group से जाकर जुड़ जाइएगा, वहां पर आपको कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन कंप्लीटली अपडेट मैं प्रोवाइड करवाऊंगा। अगर किसी को फिर भी कोई डाउट है बिल्कुल आप डाउट क्लियर कर लीजिएगा। सभी साथियों के कमेंट देखे जा रहे हैं, सभी साथियों के कमेंट रेगुलरली विजिट कर रहा हूँ, रेगुलरली आपको रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा हूँ। तो सभी साथी क्या करें, ज्वाइन हो जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। जो भी जिन कैंडिडेटों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी, अच्छी लगी, तो अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या करना है, शेयर करना है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करना है, जिससे आपके पास ऐसे ही अपडेटेड वीडियो टाइम से मिलते रहेंगे। ऑल ओवर इंडिया की नर्सिंग की अपडेट आपको मिलती रहेंगी। बाकी मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ नई वीडियो।